Hi everyone, welcome to Global Online. This is Ankita Sood. So NTA UGC NET Paper 1 में People Development and Environment Unit के मोस्ट इंपॉर्टेंट 50 से भी ज्यादा क्वेश्चंस आज हम डिस्कस करने वाले हैं। ये क्वेश्चंस आपके फाइनल रिवीजन में बहुत ही ज्यादा हेल्प करेंगे एंड upcoming examination में एज इट इज भी ये आपको देखने को मिल सकते हैं। सो, हमेशा की तरह हर एक क्वेश्चन के आंसर्स के साथ मैं आपको important explanation भी देने वाली हूँ ताकि आप सभी के सारे कॉन्सेप्ट्स भी क्लियर होते रहें। सो, इसी के साथ फिर सेशन को शुरू करते हैं। Which of the following pollutant causes aggravation of respiratory disease and atmospheric discoloration? So so, आपको इस क्वेश्चन में एक ऐसे पॉल्यूटेंट, एक ऐसे प्रदूषक का नाम बताना है जिसकी वजह से श्वसन रोग हो सकते हैं और वायुमंडलीय मलिनीकरण भी हो सकता है। ऑप्शंस है carbon monoxide, lead, nitrogen dioxide and ozone. So सबसे पहले हम कार्बन मोनोऑक्साइड की बात करते हैं। ये बेसिकली एक कलरलेस गैस होती है, ऑर्डरलेस होती है, मतलब इसमें कोई स्मेल नहीं होती, कलर नहीं होता। ये टॉक्सिक भी होती है एंड रेस्पिरेटरी प्रॉब्लम्स के लिए ये रिस्पॉन्सिबल भी है। लेकिन एटमॉस्फेरिक डिस्कलरेशन में कार्बन मोनोऑक्साइड का कोई भी रोल नहीं होता, जिसकी वजह से ये ऑप्शन गलत है। अगला ऑप्शन है लेड। सो लेड भी एक टॉक्सिक मेटल है जिसकी वजह से हेल्थ में बहुत सारी प्रॉब्लम हो सकती हैं, लेकिन रेस्पिरेटरी डिजीज और एटमॉस्फेरिक डिस्कलरेशन के लिए ये जो है रिस्पॉन्सिबल नहीं होता है। अगला ऑप्शन है nitrogen dioxide. So nitrogen dioxide इस क्वेश्चन का सही आंसर है। ये एक ऐसी गैस है, ये एक ऐसा पॉल्यूटेंट है जो कि हमारे रेस्पिरेटरी डिजीज, हमारे रेस्पिरेटरी सिस्टम को प्रॉब्लम कर सकता है, जैसे अस्थमा हो सकता है इसकी वजह से। तो इस क्वेश्चन में भी आपसे यही चीजें पूछी गई हैं, इस वजह से हमारा सही आंसर है ऑप्शन नंबर 3। आगे बढ़ने से पहले स्टूडेंट्स आपको बता दूं कि अगर अभी भी Paper 1 का आपका कुछ यूनिट, कुछ पार्ट मिस हो चुका है, वो रिवाइज करना चाहते हो तो Paper 1 के लिए क्विक रिवीजन सीरीज में लेकर आई हूं, जहां पर आपको यूनिट वाइज MCQs मिलेंगे। हालांकि बहुत कम टाइम एग्जाम में बाकी है, लेकिन जो यूनिट आप लोगों ने अभी भी नहीं पढ़ी है उस यूनिट के सिर्फ ये MCQs और PYQs आप लोग पढ़ लीजिए, गारंटेड इसमें से क्वेश्चंस आएंगे। वैसे तो इसमें हर एक यूनिट के 500 क्वेश्चंस हैं, बट आप लोग अगर 100 क्वेश्चंस भी पढ़ लेते हो इस समय तो भी आप लोग बहुत आसानी से अच्छा स्कोर कर सकते हैं। आप सबको गिवन नंबर्स पर व्हाट्सएप के जरिए कांटेक्ट करना है एंड इसके लिए सिर्फ एक ही बार फीस देनी होगी 699। इसके साथ ही स्टूडेंट्स अगर आप लोग दिसंबर 2024 एग्जाम की तैयारी कर रहे हो तो भी गिवन नंबर्स पर कांटेक्ट करके न्यू बैच को जल्दी से ज्वाइन कर सकते हैं। What is the correct sequence of concentration of various components of producer gas? So सबसे पहले आपको ये पता होना चाहिए कि प्रोड्यूसर गैसेस होती क्या है, फिर हम इसके सीक्वेंस को अरेंज करेंगे। सो प्रोड्यूसर गैस बेसिकली एक कंबस्टिबल गैस होती है, इसको आप इस तरीके से लिख सकते हो। ये एक कंबस्टिबल गैस होती है जो कि मैन्युफैक्चर की जाती है by mixing steam By mixing steam and air. ठीक है, सो आप फिलहाल इसमें सिर्फ इतना याद रखिए। एंड इसके बाद बोला गया है कि आ, हमें सीक्वेंस ऑफ कंसंट्रेशन को यहाँ पर एक सीक्वेंस में अरेंज करना है। गैसेस गिवन है C H four, C O two, C O and N two, right. So इसको हम अरेंज करेंगे, सबसे ज्यादा पहले आता है N two, that is option number D हमारे पास आएगा। तो ये दोनों ऑप्शंस को हम पहले ही एलिमिनेट कर देते हैं। इसके बाद ठीक है, एन टू के बाद आता है हमारे पास सी ओ, दोनों में ऑप्शन नंबर सी है तो हम इसको यहाँ पर सी ओ लिख देंगे। देन इसमें आ जाएगा एच टू, एच टू क्योंकि ऑप्शन में गिवन नहीं है, ठीक है, एच टू ऑप्शन में गिवन नहीं है। देन हमारे पास आ जाएगा सी ओ टू एंड देन उसके बाद सी एच फोर। ठीक है, तो सी ओ टू की जगह बहुत बार एग्जाम में एच टू भी बोला गया है, तो आप लोगों को इस तरीके से ये सीक्वेंस पता होना चाहिए। सो सही आंसर क्या है, ऑप्शन नंबर टू है। अब इनकी कंसंट्रेशन भी मैं आपको बता देती हूँ। सो देख लीजिए कितनी है, कार्बन डाइऑक्साइड की तीन परसेंट है, नाइट्रोजन गैस की दस से पंद्रह परसेंट है, कार्बन मोनोऑक्साइड की बाईस से तीस परसेंट है और नाइट्रोजन गैस जो कि सबसे ज्यादा है ये होती है पचास से पचपन परसेंट। सो अगर आपको ये याद है तो आसानी से आप आंसर्स को आइडेंटिफाई कर सकते हैं। सो, इस क्वेश्चन में आपके पास एक तरफ एनवायरमेंटल प्रोटोकॉल्स और एग्रीमेंट्स दिए गए हैं, दूसरी तरफ उनके प्रोविजंस दिए गए हैं, यानी कि ये प्रोटोकॉल्स क्यों बनाए गए हैं। सो, पहला है Montreal protocol, Paris agreement, climate action plan and Kyoto protocol. So देखते हैं क्या ऑप्शंस गिवन है। सो मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल हम सबको पता है कि ओजोन लेयर को प्रोटेक्ट करने के लिए बनाया गया है। एंड यहाँ पर अगर हम ऑप्शंस देखेंगे तो ऑप्शन नंबर थ्री में लिखा है phasing out ozone depleting substances. So A को हम थर्ड से मैच करते हैं, ये दो ऑप्शंस हमारे एलिमिनेट हो गए। आगे देखते हैं सी का फर्स्ट भी हो जाएगा मैच क्योंकि दोनों में सी का फर्स्ट कॉमन है। ठीक है, क्लाइमेट एक्शन प्लान जो है वो इंटीग्रेटेड वाटर रिसोर्स मैनेजमेंट है। क्योटो प्रोटोकॉल का मैं आप लोगों को बता चुकी हूँ कि क्योटो प्रोटोकॉल वैसे तो sorry Paris agreement climate change के लिए बनाया गया है एंड यहाँ पर intended nationally determined contributors. So Paris agreement को ऑप्शन फोर से मैच करेंगे and Kyoto protocol emission trading के लिए बनाया गया है, इसका मेन प्रोविजन यही है। सो, सही आंसर क्या आ गया, ऑप्शन नंबर फोर। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। इसके अलावा स्टूडेंट्स आपको ये भी पता होना चाहिए कि मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल कौन से ईयर में बनाया गया था, क्योटो प्रोटोकॉल कौन से ईयर में बनाया गया था। तो ये मैं एक होमवर्क क्वेश्चन आप लोगों को दे रही हूँ, मुझे कमेंट करके बताइए कि कौन से ईयर में Montreal, Paris agreement, climate action plan और क्योटो प्रोटोकॉल्स को बनाया गया था। जरूर एग्जामिनेशन में ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है।
तो ये वाला क्वेश्चन दिसंबर 2022 वाला जो साइकिल था जिसका एग्जाम मार्च में हुआ था, वहां से क्वेश्चन आया है। Atmospheric haze is mainly caused by. So atmospheric haze जो होती है इसको ये किस कारण की वजह से होती है? वायुमंडलीय धुंध का मुख्य कारण क्या होता है? आंसर आपके सामने है ultra fine size particulate matter. अब देखो आपको पता होना चाहिए कि हेज क्या होता है, ठीक है। धुंध क्या होती है? धुंध जो एटमॉस्फेयर में है वो जनरली पाई जाती है, जिसमें कि आपके डस्ट भी होती है, स्मोक भी होता है, धुआं भी होता है और ग्रीन हाउस गैसेस की छोटे-छोटे ड्राई पार्टिकल्स भी उसमें होते हैं, जिसकी वजह से जो हवा है, हमारे आसपास का जो वातावरण है वो क्लियर नहीं होता, वो थोड़ा सा धुंधला हो जाता है, थोड़ा सा रेड कलर में हो जाता है या फिर थोड़ा सा ब्लैक कलर में हो जाता है। तो ये क्या होता है? Ultra fine size particulate matters उसमें होते हैं, उसी को एटमॉस्फेरिक हेज का मेन कारण बताया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है ऑक्सीजन डिमांडिंग वेस्ट, यानी कि ऑक्सीजन की मांग करने वाले अपशिष्ट कौन से हैं, क्या होते हैं? Decrease the oxygen level in water. So oxygen demanding waste क्या होते हैं? ये सेकंड कैटेगरी होती है वाटर पॉल्यूशन की, ठीक है। इसको आपने याद रखना है कि वाटर पॉल्यूशन की सेकंड कैटेगरी में ऑक्सीजन डिमांडिंग वेस्ट होते हैं, यानी कि वो ऐसे अपशिष्ट, ऐसा वेस्ट मटेरियल जो कि ऑक्सीजन की डिमांड करता है, ठीक है। The amount of oxygen consumed by bacteria and other other micro organisms while they decompose organic matter. इसमें ही देखो इसका क्या मतलब है कि जितने भी बैक्टीरिया होते हैं या छोटे-छोटे ऑर्गेनिजम्स होते हैं, छोटे-छोटे कीटाणु जीवाणु होते हैं, जब वो डिकम्पोज होने लग जाते हैं, खराब होने लग जाते हैं, वेस्ट होने लग जाते हैं, तो वो लोग ऑक्सीजन की ज्यादा डिमांड करते हैं, ठीक है। सो वो क्या करते हैं, ऑक्सीजन का लेवल जो है पानी के अंदर उसको कम कर देते हैं। अगला क्वेश्चन है, बहुत इंपॉर्टेंट है, एनईपी 2020 यानी कि नेशनल एजुकेशन पॉलिसी 2020 के अकॉर्डिंग ये कहा गया है कि India will be promoted as a globally global study destination providing premium education at affordable cost, thereby helping to restore its role as what. So देखो एनईपी 2020 के हिसाब से इसमें कहा गया था कि भारत को सस्ती कीमत पर प्रीमियम शिक्षा प्रदान करने का यहाँ पर एक जो है अफोर्डेबल कॉस्ट में प्रीमियम एजुकेशन प्रोवाइड करवाने का एक सपना देखा गया था। एंड इसको किस रोल के अंदर रखा गया था? तो इसको रखा गया था विश्व गुरु के अंदर। विश्व गुरु का मतलब क्या होता है? विश्व गुरु का मतलब होता है वर्ल्ड लीडर, ठीक है। आप लोगों को मैं बता देती हूँ कि एनईपी 2020 में आया था और 2021 में न्यू दिल्ली में इसी के ऊपर कुछ रिसर्च हुई थी, इसी के ऊपर कुछ डिस्कशन हुई थी, जहां पर ये कहा गया था, ठीक है, कि ग्लोबल स्टडी डेस्टिनेशन इंडिया को बनाया जाएगा, इसीलिए इसको विश्व गुरु के नाम से कहा गया है। एंड ये स्टेटमेंट बोली किसने थी? ये statement foreigner foreign secretary Harshvardhan Shringla ने बोली थी 2021 की अपनी एक मीटिंग में, ठीक है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है which of the following pollutants can cause cancer in human. So इनमें से कौन सा वो ऐसा प्रदूषक होता है जो कि इंसानों में कैंसर का कारण बन सकता है? तो वो होता है पेस्टिसाइड्स, ठीक है, जो कीटनाशक होते हैं, जो कि फूलों में, पौधों में, सब्जियां जो वेजिटेबल्स ग्रो करते हैं फार्मर्स, वो जो कीटनाशक स्प्रे करते हैं, ठीक है, उसकी वजह से उनको लगता है कि वो सिर्फ कीटाणुओं को मार रहे हैं, लेकिन वो इंसान के शरीर में जा करके कैंसर को भी बना सकते हैं, कैंसर के सेल्स को भी जनरेट कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है which of the following phenomena is not a natural hazard. So natural hazard यानी कि प्राकृतिक खतरा कौन सा नहीं है। देखो जंगल में आग लगती है, बिजली चमकती है, लैंडस्लाइड होता है यानी कि भूस्खलन होता है, ये सब नेचुरल हजार्ड है। केमिकल कंटामिनेशन यानी कि रासायनिक संदूषण जो है ये एक नेचुरल हजार्ड नहीं है। सो, रासायनिक संदूषण होता क्या है? देखो जो भी हम लोगों के जैसे कि सॉइल होता है, मिट्टी होती है, हमारा वातावरण होता है, डिसइंफेक्शन बाई प्रोडक्ट्स होते हैं, ठीक है, पर्सनल केयर प्रोडक्ट्स होते हैं जिसमें कि पैकेजिंग मटेरियल होता है ना, जिसकी वैलिडिटी, जैसे कुछ क्रीम्स होती है उसमें कुछ ऐसे केमिकल्स होते हैं जो कि दो तीन साल तक उस चीज को सेव करके रख सकते हैं, है ना। तो वो क्या है, वो केमिकल कंटेमिनेशन है, यानी कि केमिकल्स यूज करके उस चीज की आयु बढ़ाई जाती है। तो ये एक नेचुरल हजार्ड नहीं है, ये ह्यूमन खुद बनाते हैं एंड इससे उनको ही सबसे ज्यादा नुकसान होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है the factors which are most important in determining the impact of anthropogenic activities on environment are. So ये UGC NET 2020 में पूछा गया क्वेश्चन है। एंथ्रोपोजेनिक एक्टिविटीज होती है जैसे कि माइनिंग होती है, बड़ी बड़ी इंडस्ट्रीज में से वेस्ट वाटर निकलता है, वो गंदा काला पानी, काला धुआं निकलता है, ठीक है, फॉसिल फ्यूल्स में से धुआं निकलता है, कोल की जो कंपनीज होती है वहां से जो धुआं निकलता है, खेतों में जो एक्स्ट्रा पानी होता है, वो जितनी भी चीजें हैं ये सब एथनोपोजेनिक एक्टिविटीज के अंदर आती है, ठीक है। अब इन एक्टिविटीज का क्या इम्पैक्ट हमारे पर्यावरण पर पड़ रहा है ये इसमें पूछा गया है। तो सबसे पहला इसका फर्क पड़ता है पॉपुलेशन पर, affluence per person and the technology used for exfoliating resources, यानी कि जनसंख्या, प्रति व्यक्ति संपन्नता और संसाधनों के दोहन के लिए इस्तेमाल की जाने वाली तकनीक। सो ये ये सब चीजों का जितने भी लेटेस्ट टेक्नोलॉजीज हैं उन सब चीजों से ये डायरेक्टली कनेक्टेड होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है which of the following combinations represent renewable natural resources. So निम्नलिखित में से कौन सा संयोजन नवीकरणीय प्राकृतिक संस्थान संसाधनों का प्रतिनिधित्व करता है? सो, देखो ऑप्शंस हैं यहाँ पर fertile soil and fresh water, So renewable natural resources कौन से होते हैं? वो प्राकृतिक चीजें ऐसी होती हैं जिसको हम लोग बार बार यूज कर सकते हैं, जैसे कि सूर्य की किरण है उसको हम लोग बार बार यूज कर सकते हैं, ठीक है। इसके अलावा नवीकरणीय संसाधन के अंदर आप लोगों के आ जाता है, जैसे कि सूर्य की किरणें मैंने बताई, ज्वार भाटा होता है, पवन ऊर्जा होता है, ठीक है। ये सारी चीजें इसके अंदर आती हैं। इन संसाधनों को भविष्य में भी बार बार उपयोग में लाया जा सकता है। इसका एक उदाहरण कोयला भी है, पेट्रोलियम भी है, नेचुरल गैसेस यानी कि प्राकृतिक गैस जो होती हैं वो सब इसके एग्जाम्पल हैं। तो एग्जाम के लिए आपको ये चीजें पता होनी चाहिए। लिस्ट आप एक बना लीजिए, ठीक है, लिस्ट आप एक बना लीजिए, यहाँ पर आप लोगों को पता चल जाएगा कि एग्जाम में कैसे क्वेश्चंस पूछे जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है असर्शन रीजन बेस्ड। सो इसमें अभिकथन कहता है people pollution control measures do not necessarily help in checking environmental degradation, यानी कि जो लोगों की जनसंख्या को कंट्रोल करने के उपाय हैं, जरूरी नहीं है कि वो पर्यावरण को भी रोकने में, पर्यावरण के नुकसान को भी कंट्रोल करने में मदद करेंगे। इसका कारण ये बताया गया है कि relationship between population growth and environmental degradation is rather complex. So यहाँ पर ये सीधी सी बात बोली गई है कि इन दोनों के बीच में एक जो रिलेशन है वो थोड़ा सा कॉम्प्लेक्स है, जटिल है। वो कैसे कि एक तरफ बोला गया है कि पॉपुलेशन बढ़ रही है और हमारा एनवायरमेंट जो है वो, पर्यावरण जो है वो नीचे की ओर जा रहा है, उसकी क्वालिटी नीचे की ओर जा रही है। तो ये रिलेशन यहाँ पर बहुत जटिल बताया गया है। सो, बिल्कुल करेक्ट है दोनों स्टेटमेंट्स एंड जो रीजन है इस स्टेटमेंट को बिल्कुल सही से आइडेंटिफाई कर रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन है identify the air pollutant in urban areas which irritates eyes and also respiratory tract of human beings. So शहरी क्षेत्रों में कौन सा वो एक ऐसा केमिकल है, पॉल्यूटेंट है जो कि आंखों में जलन लोगों में करता है, तो वो है सरफेस ओजोन। ठीक है, सरफेस ओजोन यानी कि भूतल ओजोन। सो सरफेस ओजोन को आप लोग और किस नाम से जानते हो? इसका नाम होता है ग्राउंड लेवल ओजोन, ठीक है, एंड इसको बोला जाता है tropospheric ozone, ground level ozone and tropospheric ozone, ठीक है, ये दोनों भी इसके नाम होते हैं। ठीक है, जो हमारा ट्रोपोस्फियर है आप सभी को पता होगा, बेसिक भी ये बचपन में पढ़ा है, एटमॉस्फेयर, थर्मोस्फीयर, ट्रोपोस्फियर। जो ट्रोपोस्फियर है उसमें गैस को ये ट्रेस करता है with an average concentration of 20 to 30 parts per billion by volume. तो ज्यादा डिटेल में नहीं जाना, बस ट्रोपोस्फेरिक ओजोन बोलते हैं, यानी कि ट्रोपोस्फियर में ये गैस के लेवल को मेजर करने में मदद करता है। ठीक है, ओके, सो नेक्स्ट जो क्वेश्चन है इसमें कहा गया है।
ओके, सो इसमें क्वेश्चन है which of the following is the largest source of water pollution in major rivers of India. So देखो इंडिया में जितनी भी नदियाँ हैं, ज्यादातर नदियों में जो पॉल्यूशन होता है वो किसकी वजह से होता है? अनट्रीटेड सीवेज की वजह से होता है, अनुपचारिक सीवेज की वजह से। यानी कि जैसे होता है ना, लोगों के जिनके घर नदी के आसपास होते हैं वो अपने घर का गंदा पानी, अपने टॉयलेट्स का, बाथरूम का गंदा पानी नदी में मिला देते हैं, वो पाइप्स डायरेक्टली कनेक्टेड होती हैं। तो ये क्या होता है, इसकी वजह से सबसे ज्यादा नदियों में वाटर पॉल्यूशन होने के चांसेस होते हैं। नेक्स्ट है assertion reason based question, sustainable development is critical to well being of human society. यानी कि जो सतत विकास है, सस्टेनेबल डेवलपमेंट है, ये समाज के कल्याण के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। तो ये बिल्कुल सही स्टेटमेंट है। दूसरी बोलती है environmentally sound policies do not harm the environment और डिप्लीट द नेचुरल रिसोर्सेज। यानी कि पर्यावरण, पर्यावरणीय रूप से जो अच्छी नीतियां बनाई जाती हैं जिससे कि पर्यावरण को नुकसान नहीं पहुंचता, ठीक है, ये प्राकृतिक संसाधनों को कम नहीं करती है। तो क्या हुआ, दोनों स्टेटमेंट्स बिल्कुल सही बोल रही हैं एंड ये इसका करेक्ट रीजन लेकिन बिल्कुल भी नहीं है। अपनी अपनी जगह दोनों स्टेटमेंट्स करेक्ट है, लेकिन ए को सेटिस्फाई करने के लिए इसका कारण बिल्कुल सही नहीं है। आप लोगों को पता होना चाहिए कि सस्टेनेबल डेवलपमेंट क्या होता है। सो सस्टेनेबल डेवलपमेंट को बहुत सारे तरीकों से रखा जाता है। एग्जाम में आपको मैंने बताया था, चलो होमवर्क क्वेश्चन देती हूँ, ठीक है। पीपल एंड एनवायरनमेंट में पहले ही लेक्चर में मैंने आपको एसडीजी पढ़ाया था, सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स। अब बताइए कि इसमें टोटल कितने गोल्स होते हैं। आप सभी ने कल भी मेरे वीडियोस में रिप्लाई किया, मेरे आंसर्स जो क्वेश्चंस मैंने पूछे थे उसके आंसर दिए, तो इसका आंसर भी जरूर बताइए कि सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स में कितने गोल्स होते हैं। एग्जाम में हंड्रेड परसेंट क्वेश्चन आएगा ही आएगा, ठीक है। सो सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स क्या होते हैं, अपनी फ्यूचर को बचाने के लिए कॉमन गोल होता है। ऐसा इसमें नहीं कहा जा रहा कि हम अपना जीवन जी लेते हैं और आगे आने वाली जनरेशन अपना खुद देख लेगी, ठीक है। तो ये गोल्स इसलिए बचाए गए हैं, इसलिए बनाए गए हैं ताकि हम अपने पर्यावरण को बचा सकें और अपने आने वाली पीढ़ियों के लिए एक अच्छा वातावरण छोड़कर जाएं। तो इसमें हर एक फील्ड को ध्यान में रखा गया है, सब चीजों को मद्देनजर रखते हुए ये गोल्स बनाए गए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है the dominant source of pollution due to oxides of nitrogen NOx जिसको बोला जाता है in urban areas is road transport. So NOx NO2 जो होता है, ठीक है, ये सबसे ज्यादा प्राइमरली कहाँ से होता है? बर्निंग ऑफ फॉसिल फ्यूल से, फॉसिल फ्यूल्स नहीं, बर्निंग ऑफ फ्यूल से। जो धुआं, जो ये होता है ना, धुआं होता है, गाड़ियों से धुआं निकलता है, बड़ी बड़ी मशीनरी से धुआं निकलता है, उन सभी चीजों में से ये सबसे ज्यादा निकलता है, ठीक है, ये सबसे ज्यादा पॉल्यूशन होता है। तो रोड ट्रांसपोर्ट यहाँ पर करेक्ट आंसर है। एनर्जी यूज इन इंडस्ट्री भी होता है, लेकिन कंपेयर अगर उसको हम करें कॉमर्शियल सेक्टर और रोड ट्रांसपोर्ट से तो वो थोड़ा कम हो जाता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, in urban areas smog episodes occur frequently in winters. So शहरी क्षेत्रों में स्मॉग ज्यादातर सर्दियों के मौसम में होती है। इसका कारण ये है कि in winters a lot of biomass is burned by people for heating purposes और to keep themselves warm. So दोनों स्टेटमेंट्स करेक्ट हैं, बट ये रिलेशन कहीं पर दोनों स्टेटमेंट्स के बीच में नहीं आइडेंटिफाई हो पा रहा है। इसमें ये बोला है कि बायोमास को बहुत ज्यादा जलाया जाता है जिससे कि लोग अपने आप को गर्म करने के लिए यूज करते हैं, तो वो भी बिल्कुल सही है, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि सर्दियों में बायोमास का जलाना बहुत होता है जिसकी वजह से सिटीज में स्मॉग होती है। तो ये दोनों स्टेटमेंट्स एक दूसरे को सेटिस्फाई नहीं कर रही हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन दिसंबर 2019 में से पूछा गया है, inside rural homes the source और sources of nitrogen oxide pollution may be. So ये किसकी वजह से होता है? Unvented gas stoves, wood stoves, kerosene heater. So correct answer है ऑल ऑफ द अबव। ये तीनों ही वजह से नाइट्रोजन ऑक्साइड पॉल्यूशन जो होता है घरों के अंदर सबसे ज्यादा पाया जाता है। नेक्स्ट है, as part of national climate change policy Indian government is planning to raise the installed capacity of renewable energy by 2030. So देखो, नेशनल क्लाइमेट चेंज पॉलिसी ने इंडियन गवर्नमेंट के प्लानिंग को यहाँ पर एक टारगेट दिया है रीन्यूएबल एनर्जी से रिलेटेड कि 2020 में वो कितनी एनर्जी का टारगेट लेकर चले हैं। सो करेक्ट आंसर है 350 G W gigawatt. Okay, so ये टारगेट है कि 2030 तक हम इसको जरूर अचीव करके रहेंगे। अभी तक ये 350 तक तो नहीं हुआ है, काफी इससे कम है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, at present in terms of per capita energy consumption identify correct sequence. ठीक है, सो पर कैपिटा एनर्जी सबसे ज्यादा यहाँ पर एनर्जी किसने रेज की है? रशिया ने, फिर चाइना, फिर ब्राजील, फिर इंडिया। ओके, इंडिया का लोएस्ट रैंक पहले भी था, अभी भी है। ये प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है, पुराना डेटा है, लेटेस्ट डेटा में भी इंडिया थोड़ा कम ही है comparatively to comparative to other three countries. Next है sustainable development goals have specific targets to be achieved by. So sustainable development goals यानी कि सतत विकास के लक्ष्यों ने कुछ लक्ष्य रखे हैं जिसको अचीव करने के लिए उन्होंने एक टारगेट रखा है कि उस टारगेट को हम कब तक अचीव करेंगे। सो उसको 2030 तक अचीव वो करने वाले हैं। सो एग्जाम में और भी टारगेट्स पूछे जाते हैं, जैसे कि मिलेनियम डेवलपमेंट गोल्स का 2030 का टारगेट क्या है ये पूछा जा सकता है, या फिर इसी क्वेश्चन को घुमा के पूछा जा सकता है कि सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स के कुछ स्पेसिफिक टारगेट्स जो उन्होंने 2030 तक अचीव करने हैं उन टारगेट्स के नाम बताइए। ऑप्शंस होंगे, आपको करेक्ट टारगेट को आइडेंटिफाई करना है।
Indian government's target to pro of producing power from biomass by the year 2022 is what? So it is 10 MW. So ये भी एक बहुत पुराना क्वेश्चन है, देखो 2022 का डेटा जो कि ऑलरेडी हो चुका है। सो, इस क्वेश्चन को आप लोग स्किप कर सकते हो, ठीक है, ये इंपॉर्टेंट नहीं है। लेकिन आप इसमें ये देख सकते हो कि Indian government's target of producing power from biomass by the year 2025, ये एग्जाम में आ सकता है, ठीक है। सो सेम क्वेश्चन को ईयर चेंज करके भी पूछा जा सकता है किसी ना किसी शिफ्ट में। Next question is conserving our soil resources is critical to human survival, यानी कि अपने जितने भी मृदा संसाधन है उनका संरक्षण करके रखना मानव अस्तित्व के लिए महत्वपूर्ण है। इसका कारण क्या बताया गया है कि मिट्टी कई सूक्ष्म जीवों का घर है और इसमें खनिज होते हैं। ये भी बिल्कुल सही है। तो दोनों स्टेटमेंट्स एब्सोल्युटली ट्रू हैं, लेकिन करेक्टली वो उसको जो है आइडेंटिफाई नहीं कर पा रहे इसके बीच में रिलेशनशिप को। नेक्स्ट क्वेश्चन है वर्ल्ड मेट्रोलॉजिकल ऑर्गेनाइजेशन यानी कि WMO objective has been to reduce the number of deaths due to hydrometeorological disasters over the decade 2010 से 19 by the reference to decade 1994 to 2003. So इसका डेटा है 50%. नेक्स्ट क्वेश्चन, ये देखो स्टूडेंट्स, अब आप बोलोगे कि मैम इतना पुराना डेटा क्यों लेकर आ रही हैं। मेन काम हमारा ये है कि आप लोगों को एक आइडिया हो जाए कि कैसे टाइप के क्वेश्चंस एग्जाम में पूछे जाते हैं। और जैसे यही है 2022 वाला क्वेश्चन, यही क्वेश्चन पहले 2019 में भी पूछा गया था, 2022 में भी पूछा गया, 2023 में भी हम एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि 2023 या 2022 के डेटा के हिसाब से सेम क्वेश्चन पूछा जा सकता है, तो आपको इसका आंसर पता होना चाहिए, ठीक है। Indian government's target for power production from small hydro projects by year 2022 is 5 GW. Next question है, in which country the recent international agreement on phasing out hydrofluorocarbons was signed by Rwanda? Match the following से है, जिसमें लिस्ट 1 में दिया गया है ozone hole, greenhouse effect, natural hazards and sustainable development. List 2 में दिया गया है tsunami, UV radiations, methane and ecocentrism. Hindi medium students भी यहाँ पर इसको देख सकते हैं। ओके, सो इधर हमें बताना है कि ओजोन होल किस वजह से होता है, जो कि लिस्ट 2 में अवेलेबल है। ओके, सो ओजोन होल क्या है? ओजोन लेयर में एक होल है and it refers to the depletion of protective ozone layer in the upper atmosphere over Earth's polar region.
सिंपल से लैंग्वेज में अगर बात करें सो ओजोन लेयर एब्जॉर्ब करती है हार्मफुल यूवी रेज जो कि सन की वजह से आती है। Therefore does not allow those rays to reach earth surface, वो अर्थ के सरफेस तक उनको पहुँचने नहीं देती। एंड ओजोन डिप्लीशन के कॉन्सिक्वेंसेस क्या होते हैं, वो ये होते हैं कि ड्यू टू इसकी depletion more radiation enters the earth atmosphere, ज्यादा रेडिएशंस अर्थ की एटमॉस्फेयर में एंटर हो जाती हैं। So ozone layer, ozone hole जो है वो डायरेक्टली रिलेटेड होता है यूवी रेडिएशन से जो कि सन से आती है। नेक्स्ट है green house effect. So green house effect में आपको पता है बहुत सारी ग्रीन हाउस गैसेस होती हैं जिससे हमारे अर्थ के एनवायरनमेंट में बहुत ज्यादा फर्क पड़ रहा है। ग्रीन हाउस गैसेस में कुछ गैसेस हैं जैसे कि carbon dioxide, methane, nitrous oxide and water vapours. So यहाँ पर मीथेन एक ऑप्शन आप लोग देख सकते हो। सो करेक्ट आंसर ये हो जाएगा। Next we have natural hazards. Hindi medium students भी देख सकते हो प्राकृतिक खतरे। नेचुरल हजार्ड्स क्या होते हैं? ये जो भी पर्यावरण में घटनाएँ होती हैं जिसके लिए कोई सोसाइटी, कोई ह्यूमन खास करके रिस्पॉन्सिबल नहीं होते हैं, उसको नेचुरल हजार्ड बोला जाता है। सो इसमें करेक्ट आंसर आ जाएगा tsunami. Next we have sustainable development. तो सस्टेनेबल डेवलपमेंट की टैग लाइन क्या है? इसकी टैग लाइन है इकोसेंट्रिज्म, यानी कि sustainable development the ecocentric point of view, ये इसकी एक टैग लाइन है जो कि आपको याद रखनी ही है। इसके अलावा अगर हम बात करें सो प्रिंसिपल सॉल्यूशन जो है सस्टेनेबल डेवलपमेंट का वो मेंटल ट्रांसफॉर्मेशन है लोगों की related to ecocentric, related to ecocentrism. Okay, so इस अकॉर्डिंग आप देख सकते हो करेक्ट आंसर क्या है। Correct answer we have is option number A. Next question पर पढ़ते हैं, Minamata disaster in Japan was caused by pollution due to. So आप लोगों ने स्टूडेंट्स मीना माता डिजास्टर के बारे में जरूर सुना होगा। ये किस पॉल्यूशन की वजह से हुआ था? तो ये हुआ था मरकरी की वजह से। इसको मरकरी की जगह ऑप्शन एग्जाम में आ सकता है मिथाइल मरकरी। ठीक है, मिथाइल मरकरी भी अगर लिखा होगा तो भी आपने करेक्ट आंसर इसको फॉलो कर देना है। ठीक है, mercury containing industrial waste from Chisso Corporation chemical factory continue to be dumped in Minamata Bay up to 1968। ठीक है, सो 1968 तक मीना माता बे नाम की एक जगह पर जो है ये केमिकल फैक्ट्री का वेस्ट फेंका जाता था, जिसकी वजह से ये डिजास्टर जापान में हुआ था। Next is the great the great Indian bustard bird is found in. ये क्वेश्चन बहुत बार एग्जाम में आ गया है। ग्रेट इंडियन बस्टर्ड बर्ड जो है वो कहाँ पर पाया जाता है? वो डेजर्ट ऑफ राजस्थान में पाया जाता है। ओके, सो ये क्या होता है? Basically great Indian bustard Dry grasslands and scrublands on the Indian subcontinent and इनकी सबसे ज्यादा पॉपुलेशन जो है वो राजस्थान में ही पाई जाती है। Next question is to ensure universal access to water and sanitation as well as long-term management is the aim of sustainable development goal number what? So students देखो, sustainable development goals, millennium development goals हमने बहुत बार डिटेल में डिस्कस किया है एंड मैं आपको बहुत बार बता चुकी हूँ कि इसमें जितने भी गोल्स हैं सबका एक सीक्वेंस आपको याद रखना है। उसको याद रखने का ट्रिक भी हमने डिस्कस किया है एक सेपरेट वीडियो में। अगर वो वीडियो अभी तक नहीं देखी है तो कमेंट कर दीजिए, मैं आपको लिंक शेयर कर दूंगी। ओके, सो क्वेश्चन पर बढ़ते हैं। इसमें पूछा गया है कि पूरे सभी लोगों को अच्छा पानी और सैनिटेशन मिलनी चाहिए, स्वच्छ पानी और स्वच्छता पे उनका ध्यान रखा जाना चाहिए लंबे समय तक। ये सस्टेनेबल डेवलपमेंट के कौन से गोल नंबर में ऐड की गई है बात? तो ये की गई है गोल नंबर सिक्स में। ओके, अब स्टूडेंट्स यहाँ पर मैं आप लोगों को एक होमवर्क क्वेश्चन दे रही हूँ जिसका आंसर आपने मुझे कमेंट करके हमेशा की तरह बताना है। इससे आपकी जरूर रिवीजन होगी। अभी पढ़ के कमेंट करोगे तो भी चलेगा क्योंकि एग्जाम में जब आएगा तो आप लोग इजीली उसको रिकॉल कर सकते हो। तो होमवर्क क्वेश्चन ये है कि सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स के अंदर गोल नंबर 12, 8 एंड 14 कौन कौन से हैं, जल्दी से मुझे कमेंट कर दीजिए। Next is National Institute of Disaster Management is located in. तो इसको जाना जाता है NIDM के नाम से, National Institute of Disaster Management. ये कहाँ पर है? ये दिल्ली में है। It works under government's directives to train and conduct periodic checks to regulate effective earthquake and disaster control policies throughout the country with support from semi-government, private firms and NGO. Simple C language में बताती हूँ कि जितने भी नेचुरल डिजास्टर्स होते हैं, अर्थक्वेक होता है या और भी जितने डिजास्टर होते हैं, उन सभी को कंट्रोल करने की ये पॉलिसी है। इसमें ये सरकार ने पॉलिसी बनाई है, लेकिन इसमें semi government organisation, private organisations and बहुत सारे एनजीओज भी जुड़े हुए हैं एंड इसमें काम कर रहे हैं, करेक्ट। एंड इसका ऑफिस है दिल्ली में। Next question is what is an area that acts an acts as an boundary और a transition between two ecosystems. तो दो इकोसिस्टम्स के बीच में, दो इको दो पारिस्थितिक तंत्रों के बीच में सीमा के रूप में कौन काम करता है? सो, देखो इसका करेक्ट आंसर है option number one, that is ecotone. Ecotone क्या है? एक ये अब्रप्ट है और ग्रेजुअल बाउंड्री है जो कि दो एडजेसेंट इकोसिस्टम्स के बीच में बनती है। जैसे कि आप मान सकते हो कि दो जंगल है, दो जंगल के बीच में जो बाउंड्रीज है उसको आप इकोटोन बोल सकते हो। ओके, इकोटोन सिंपल सी लैंग्वेज में बताती हूँ कि एक एरिया होता है जो कि एक बाउंड्री के रूप में काम करता है किसी भी दो इकोसिस्टम के बीच में।
इसको एक एग्जाम्पल ले चल सक, लेकर के चल सकते हैं, जैसे नदी चल रही है, नदी के दो किनारों के बीच में जो गैप आ जाता है, जो बाउंड्री आ जाती है, वो इकोटोन कहलाती है। Next question is the Ministry of New and Renewable Energy MNRE, Government of India has launched a program of developing a nodal solar city in 2009. Which one is not the correct objective under this scheme? तो स्टूडेंट, इस क्वेश्चन को डिटेल में बताने से पहले मैं आपको बता दूं कि अगर आपको ये लेक्चर सीरीज पसंद आ रही है एंड अगर आप चाहते हो कि इस तरह की लेक्चर सीरीज को मैं कंटिन्यू रखूं तो आप मुझे कमेंट जरूर कर दीजिएगा। एंड अगर आपकी कोई स्पेशल रिक्वेस्ट है किसी टॉपिक पर, आप कोई सेपरेट सेशन चाहते हो तो भी जल्दी से मुझे कमेंट कर दीजिए। एंड अगर आप हमारे व्हाट्सएप ग्रुप में हो तो आप वहां पर भी शेयर कर सकते हो। मैं डेफिनेटली आपकी रिक्वेस्ट पर उस सेशन को जल्दी से जल्दी पूरा करूंगी। सो, यहाँ पर देखो एक स्कीम की बात की गई है जिसका नाम है ministry of new and renewable energy. ठीक है, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने इसको लॉन्च किया था मॉडल सोलर सिटी इन 2009 के अंदर। ठीक है, सो इसके रिगार्ड में कौन से स्टेटमेंट करेक्ट नहीं है, डायरेक्टली आंसर पर जाते हैं। So reduce dependence on public transport, ये स्टेटमेंट के अलावा बाकी सभी स्टेटमेंट्स करेक्ट हैं। ओके, सो MNRE की अगर बात करें तो ये एक इलेवेंथ फाइव ईयर प्लान है जिसमें कि 60 सोलर सिटीज उन्होंने बनाई हुई हैं। मिनिस्ट्री इसमें फंड करती है वन सिटी को एक स्टेट के पर्टिकुलर प्रोजेक्ट के ऊपर। ओके, सो इस तरह से यहाँ पर काम होता है। जो इसमें जो इसमें रीन्यूएबल एनर्जी है एंड एनर्जी एफिशिएंसी है, उसके जो एफर्ट्स है उसको 10% हर एक सिटी के अंडर यूज करने का टारगेट यहाँ पर बनाया गया था। Okay, next question is industries related hazards which involves explosions and release of toxic substances will fall under which category? तो जो इतने भी इंडस्ट्रीज हैं उनसे जो भी खतरे होते हैं, जैसे कि विस्फोट होते हैं या उनसे जो गंदा पानी निकलता है, गंदा धुआं निकलता है, वो सारी चीजें हमारे वातावरण को खराब करती हैं। ओके, सो वो किस कैटेगरी के अंदर आती हैं ये पूछा गया है। सो ये आती है मैन मेड क्राइसिस, यानी कि मानव निर्मित संकट के अंदर। अब देखो कहीं पर भी अगर केमिकल फैल रही है, बीमारी हो रही है, जैसे कि कोरोना वायरस की बात करें, वो भी मैन मेड क्राइसिस के अंदर ही आता है। ठीक है, हजार्डियस मटेरियल स्पिल्स, जैसे कि कोई मेडिसिन बन रही है, कोई स्प्रे बन रही है, कोई कीटनाशक बन रहा है, लेकिन उसने ह्यूमन को बहुत नुकसान पहुंचाया, तो वो सब मैन मेड क्राइसिस के अंदर आते हैं। न्यूक्लियर ब्लास्ट आपने सुना होगा, train accident, plane crashes, ground water में जो गंदगी फैल रही है लोगों की वजह से, वो सब इसके अंदर आते हैं। Next is in comparison to pure water, boiling water is impure water. ठीक है, प्योर वाटर के कंपैरिजन में उबलता हुआ पानी इम्प्योर वाटर माना जाता है। क्यों? उसके इंक्रीज की वजह से।
Boiling water of impure, boiling point, sorry this is boiling point of impure water. ठीक है, बॉइलिंग पॉइंट जो होता है इम्प्योर वाटर का वो इंक्रीज होता जाता है अगर हम उसको शुद्ध जल के हिसाब से कंपेयर करें। Next question is troposphere and thermosphere belongs to what? So ये देखो, ये हमने जो People Development Environment का वन आवर वाला सेशन लिया था ना स्टूडेंट्स, उसमें डिटेल में डिस्कस किया है। उसका लिंक आपको मिल जाएगा, एक प्लेलिस्ट का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है, वहां पर देखिए मेरे नाम से, Ankita Sood के नाम से एक प्लेलिस्ट है, वहां पर आपको मिल जाएगा। ठीक है, सो ये सब आते हैं एटमॉस्फेयर के अंदर। एटमॉस्फेयर लेयर के अंदर troposphere, stratosphere, mesosphere, thermosphere and exosphere, ये सब चीजें आती हैं। तो next question is noise pollution is created if sound is in excess to. तो नॉइस पॉल्यूशन कब माना जाता है? जब उसकी रेंज किससे ज्यादा बढ़ जाती है? 80 से 99 डीबी से ज्यादा उसकी रेंज अगर बढ़ जाती है। इंडस्ट्रियल एरिया में इसकी रेंज 70 से 75 होती है। ठीक है, उसके बाद 55 से 65 तक होती है कॉमर्शियल एरिया, 45 से 55 होती है रेजिडेंशियल एरिया, साइलेंट जोन में 40 से 50 होती है जो कि लोएस्ट है, एंड इंडोर लिमिट्स होती है 30 डीबी से कम। ये लिस्ट किसने बनाई? ये लिस्ट WHO के द्वारा दी गई है। Next question is ozone holes are more pronounced at the. So ozone holes क्या होते हैं? ये पोल्स होते हैं, इनको पोल्स बोला जाता है। ठीक है, it refers to a region in the stratosphere. Ozone hole किसमें है? स्ट्रेटोस्फीयर के अंदर आते हैं, where the concentration of ozone becomes extremely low in a certain months. Next question is what is smog? तो स्मॉग क्या होता है? स्मॉग होता है फॉग प्लस स्मोक, दो चीजों से मिलकर, कोहरा और धुआं, इन दोनों को मिलाकर के स्मॉग बनता है। Next is maximum ozone depletion has been observed in which of the following. तो सबसे ज्यादा ओजोन डिप्लीशन कहां पर हुई है? वो हुई है साउथ पोल में। अब ये किसने बताया, ये भी जानना बहुत ज्यादा जरूरी है। तो ये 1980 में एक रिसर्च हुई थी जिसमें कि एटमॉस्फेरिक साइंटिस्ट ने अंटार्कटिका की रिपोर्ट में ओजोन डिप्लीशन देखी थी, एंड उसी के बाद उन्होंने ये फाइनलाइज किया था कि साउथ पोल में सबसे ज्यादा ओजोन डिप्लीशन होती है और आगे भी होने के चांसेस हैं। Next is what is the range of intensity scale used in measuring earthquakes? So earthquake यानी कि भूकंप को मेजर करने के लिए रेंज क्या हो, हो सकती है? वो हो सकती है एक से लेकर के बारह तक। Next question is daytime noise standards prescribed for residential area in India is. So दिन के समय जो आवासीय क्षेत्र होते हैं इंडिया में, उसमें नॉइज की रेंज कितनी तक अलाउड है? वो है 55 डीबी। ये अभी प्रीवियस क्वेश्चन में हमने डिस्कस किया। तो इसीलिए मैं कहती हूँ स्टूडेंट, जो भी क्वेश्चंस मैं आपको बताती हूँ उसकी एक्सप्लेनेशन को नोट कीजिएगा, क्योंकि आगे आने वाले क्वेश्चंस उस पर बेस्ड होते हैं, तो आपको वापस उस एक्सप्लेनेशन पे जाने की जरूरत नहीं है अगर आपने एक बार उसको अच्छे से समझा होगा।
Next is which of the following is not a greenhouse gas? Greenhouse gases की लिस्ट फर्स्ट क्वेश्चन में ही मैंने आप सभी स्टूडेंट्स को बताई, ठीक है। कौन कौन सी गैसेस इसके अंदर आती है जल्दी से कमेंट कर दीजिए, इसमें से कौन सी नहीं है। सो, कौन सी नहीं है? ऑक्सीजन नहीं है। इसमें वाटर वेपर आता है जो कि एक नेचुरल कैटेगरी में आता है, उसके बाद carbon dioxide and methane, oxygen इसमें नहीं आती है। Okay, next question is which of the following is the basic unit of study of ecology? Ecology की स्टडी की अगर बात करें तो क्या उसकी बेसिक यूनिट है? तो इकोलॉजी क्या होता है? इसमें बायोटिक कंपोनेंट्स होते हैं दैट कंप्राइजिंग लिविंग ऑर्गेनिजम्स। जैसे कि इसमें कुछ फैक्टर्स होते हैं, फिजिकल फैक्टर्स होते हैं, जैसे कि वातावरण, टेम्परेचर, रेनफॉल यानी कि बारिश होना, तूफान चलना, मिट्टी, छोटे छोटे मिनरल्स, ये सारी चीजें हमारे इकोसिस्टम के अंदर आती हैं। एंड जहां पर छोटी छोटी चीजें रहती है, जैसे मिट्टी में भी आपने देखा है छोटे छोटे कीड़े रहते हैं, हवा में भी छोटे से पार्टिकल्स होते हैं, तो वो सब इकोसिस्टम के अंदर आते हैं, यानी कि इकोलॉजी के अंदर आते हैं। इकोसिस्टम भी दो तरह के होते हैं, एक होता है नेचुरल, एक होता है आर्टिफिशियल। नेचुरल में जैसे लेक है, पॉन्ड्स है, फॉरेस्ट है, ये सब नेचुरल है। एंड आर्टिफिशियल में एक्वेरियम आपने देखा होगा जिसके अंदर मछलियां होती है, वो नकली एक एनवायरनमेंट बनाया जाता है फिश के लिए। गार्डन्स होते हैं, बहुत सारे जू होते हैं जहाँ पे एनिमल्स के लिए एक नकली एनवायरनमेंट बनाया जाता है। Next question is assertion reason based people pollution control measures do not necessarily help in checking environmental degradation. ठीक है, सो लोग जो पीपल कंट्रोल मेजर्स करते हैं जरूरी नहीं है कि वो एनवायरमेंटल डिग्रेडेशन को कंट्रोल करने में, चेक करने में उनको मदद करते हो। तो आप लोगों को बता दूं कि एनवायरमेंटल डिग्रेडेशन क्या होता है। इसका मतलब है पर्यावरण क्षरण। ओके, तो हवा, पानी, मिट्टी जैसे जितने भी छोटे छोटे पार्टिकल्स होते हैं, इसकी कमी के माध्यम से पर्यावरण में जो गिरावट आ जाती है उसको एनवायरमेंटल डिग्रेडेशन बोला जाता है। एंड ये जो गिरावट उसमें आती है उससे बहुत सारे वन्य जीव लुप्त हो रहे हैं, बहुत से पेड़ पौधे इस वातावरण से खत्म हो रहे हैं। इसका कारण क्या है? The relationship between pollution, growth and environmental degradation is rather complex. यानी कि जो पॉल्यूशन, हमारी जो जनसंख्या बढ़ रही है एनवायरमेंटल में, यानी कि पर्यावरण में जो नुकसान हो रहे हैं, पॉल्यूशन फैल रहे हैं, इसकी वजह से ये सब चीजें हो रही हैं। सो करेक्ट आंसर है ऑप्शन नंबर वन। बिल्कुल बेसिक चीजें होती है स्टूडेंट्स, बस आपको ये जो छोटी छोटी सी टर्म्स आती है ना, उनका मतलब पता होगा तो you can very easily solve all these questions. Next question is which of the following phenomena is not a natural hazard? तो प्राकृतिक खतरा इनमें से कौन सा नहीं है? सो करेक्ट आंसर है केमिकल कंटामिनेशन।
देखो जंगल में आग लगना नेचुरल है, बिजली चमकना नेचुरल है, लैंडस्लाइड होना, भूस्खलन होना भी नेचुरल है। केमिकल केमिकल कंटामिनेशन क्या होता है कि मान लीजिए लैब में कोई प्रैक्टिकल हो रहा है, चलो उसको भी छोड़ो, बहुत इजी बताती हूँ। फूड को सेव करने के लिए जैसे कि हम लोग कुछ स्प्रे बनाते हैं ताकि उस फूड में कीड़े ना लगे, ठीक है, एंड लोग क्या करते हैं वो फ्रूट्स को, वो फूड को खा लेते हैं विदाउट वॉशिंग देम। सो वो केमिकल्स हमारी बॉडी को हार्म कर सकते हैं। जानबूझकर वो किसी ने नहीं बनाए, वो तो लोगों को उस बीमारी से प्रोटेक्ट करने के लिए बनाए गए थे, लेकिन उसका साइड इफेक्ट हो गया। Okay, next is which of the following is a source of emissions leading to the eventual formation of surface ozone as a pollution. So correct answer क्या होगा यहाँ पर? ट्रांसपोर्ट सेक्टर, यानी कि जो गाड़ियों से धुआं निकलता है। Which of the following pollutants acts affects the respiratory tract in humans? So हमारे जो श्वसन तंत्र है उसको सबसे ज्यादा कौन सा, कौन सी गैस नुकसान पहुंचाती है? तो वो है sulphur, sulphur dioxide. The Ganga action plan यानी कि GAP was initiated during the year. Ganga action plan कब इनिशिएट किया गया था? 1986 में, ठीक है। जिसका ऑब्जेक्टिव क्या था कि गंगा में जो पॉल्यूशन है, अभी तक जो पॉल्यूशन हुआ है उसको कैसे साफ किया जाए एंड आगे आने वाले समय में पॉल्यूशन को कैसे रोका जाए। Environmental impact assessment is an objective analysis of the portable changes in what? So environmental impact assessment को EIA के नाम से जाना जाता है। Is, is an objective analysis of the portable changes in all of the above. ठीक है, सो EIA क्या होता है? ये एक प्रोसेस है जिसमें हम इवैल्यूएट करते हैं एनवायरमेंटल इम्पैक्ट्स को कि किसी डेवलपमेंट में, किसी प्रोजेक्ट में उस चीज का क्या इम्पैक्ट पड़ सकता है हमारे सोशियो इकोनॉमिक में, हमारे कल्चर, ह्यूमन की हेल्थ, जितने भी जीव जंतु होते हैं उनकी हेल्थ पर किसी केमिकल से या किसी डिसीजन से या किसी भी चीज से क्या इफेक्ट पड़ सकता है, वो सब चीजें इसके अंदर आती हैं। Okay, next question is match the following based. कुछ इंस्टीट्यूट्स हैं जो कि एनवायरनमेंट पर बेस्ड हैं, काम करते हैं। नेक्स्ट है सिटी की कहाँ पर वो है। Central arid zone institute, space application centre, Indian institute of public administration, headquarters of Indian science congress. So इसका डायरेक्ट आंसर है, आप देख सकते हो स्क्रीन पर। ओके, हिंदी मीडियम स्टूडेंट्स के लिए भी क्वेश्चन अवेलेबल है, so you can easily check its correct answer is option number A. तो ये थे कॉप क्या होता है? ये एक एपेक्स डिसीजन मेकिंग अथॉरिटी है that is taken under UNFCCC। UNFCCC का मतलब होता है United Nations Framework Convention on Climate Change. ठीक है, तो क्लाइमेट चेंज से रिलेटेड जो भी इश्यूज हमारा पूरा वर्ल्ड फेस कर रहा है उन सब चीजों को कंट्रोल करने के लिए उन चीजों पर मेजर फोकस सारी कंट्रीज करें, इसी के लिए कॉप को बनाया गया था एंड इसमें यूएनएफसीसीसी का मेजर रोल है।
यूएनएफसीसीसी को 1992 में साइन किया गया था। किस दौरान? जब अर्थ समिट हो रहा था, या फिर आप इसको रियो समिट के नाम से भी जानते हो, रियो कॉन्फ्रेंस के नाम से भी जानते हो। जब 1992 में ये समिट हो रहा था उसी दौरान यूएनएफसीसीसी को भी साइन कर दिया गया था, राइट। तो सबसे पहले कॉप की मीटिंग कब हुई थी? ये मार्च 1995 में जर्मनी के बर्लिन नाम के सिटी में हुई थी। ओके, एंड हर साल जितनी भी जितनी भी कंट्रीज इस कॉप में जुड़ी हुई हैं, कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज में जितनी भी मेंबर कंट्रीज है वो सभी हर साल मिलती हैं। एक मीटिंग होती है जिसमें कि वो फ्यूचर गोल्स को भी डिसाइड करती हैं कि अच्छा ये कॉन्फ्रेंस, ये हमारे क्लाइमेट में कुछ इश्यूज आ रहे हैं, इनको कैसे कंट्रोल किया जाए। तो वो कुछ एजेंडा वहां पर सेट करते हैं कि इस ईयर तक हमें इस चीज को कंट्रोल करना है। तो इस तरह से वो यहाँ पर काम करते हैं। ओके, सो ये कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स थे। इसके अलावा the office of COP president normally rotates among the five United Nations regional groups which are Africa, Asia, Latin America and Caribbean, Central and Eastern Europe and Western Europe and others. So जो कॉप कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज के प्रेसिडेंट होते हैं उनके ऑफिस बेसिकली ये five United Nation regional groups में रोटेट होते रहते हैं। ओके, एंड इनका सिलेक्शन कैसे होता है? जिसमें जो भी होम कंट्री होती है उनके जो एनवायरमेंट मिनिस्टर होते हैं वो ही यूजुअली इसके प्रेसिडेंट कहलाए जाते हैं। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं जो कि आप लोगों को याद रखने हैं। इसके अलावा अब मैं आपको बताती हूँ कि पहला कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज कब हुआ था, दूसरा कब हुआ था एंड इंडिया में अभी तक कितने पार्टीज हो चुकी हैं, कितने बार इंडिया इस चीज को होस्ट कर चुका है, ये भी हम डिटेल में भी डिस्कस करेंगे। तो अब इसके बाद हम एक लिस्ट पे बढ़ते हैं जहां पर मैं आपको बताऊंगी कि कौन सा कॉप किस ईयर में कौन सी कंट्री ने होस्ट किया था। अभी देखो 2023 है, अभी तक ये हुआ नहीं है, लेकिन 2023 में कॉप 28 होने वाला है। तो सबसे पहले जैसे कि मैंने आप लोगों को बताया कॉप 1 कब हुआ था, ये 1995 में जर्मनी में हुआ था। कॉप 1 1995 में जर्मनी में हुआ था। उसके बाद हुआ था 1997 में, कहां पर हुआ था, इसको कॉप 3 के नाम से जाना जाता है एंड ये ये हुआ था, इसको बोला जाता है क्योटो प्रोटोकॉल। ये क्योटो नाम की सिटी में हुआ था। आगे मैं आपको डिटेल में बताऊंगी एंड ऑलरेडी क्योटो प्रोटोकॉल हम डिस्कस कर चुके हैं। आप लोगों के लिए एक होमवर्क क्वेश्चन ये है, कल के लेक्चर में ही हमने डिस्कस किया था कि क्योटो प्रोटोकॉल का मेजर फोकस किस चीज पर था, बेसिकली ये किस लिए बनाया गया था, ये आप मुझे कमेंट करके जरूर बता दीजिए, ठीक है। उसके बाद फिर आ जाता है हमारे पास कॉप 8। कॉप 8 क्यों इंपॉर्टेंट है एग्जामिनेशन के लिए, इसको 2002 में बनाया गया था। ये इसलिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि इंडिया ने कॉप 8 को होस्ट किया था।
इंडिया ने, इंडिया में न्यू दिल्ली में इसको होस्ट किया गया था, इसीलिए इसका नाम क्या रखा गया है, इसका नाम दिल्ली डिक्लेरेशन भी रखा गया है। अब देखो जैसे कि क्योटो प्रोटोकॉल, क्योंकि ये क्योटो में हुआ था तो इसका नाम क्योटो प्रोटोकॉल रखा गया, वैसे ही क्योंकि ये न्यू दिल्ली में हुआ था तो इसको दिल्ली डिक्लेरेशन के नाम से जाना जाता है। इसके बाद अब आ जाते हैं हम 2023 पे। 2023 में एक्सपेक्टेड डेट्स जो है कॉप होने की वो है नवंबर 30 2023 से लेकर के 12 दिसंबर 2023 के बीच में। एंड क्योंकि ये टॉप कॉप 28 है एंड इसमें यूएई यानी कि United Arab Emirates announced an offer to host. UAE ने एक ऑफर रखा है कि वो इस बार इसको होस्ट करना चाहते हैं इन अबू धाबी, ठीक है। सो ये आपको पता होना चाहिए। एंड न्यूज के मुताबिक ये कहा जाता है कि COP 28 must focus on adaptation instead of mitigation. ये इंडिया के न्यूज के अकॉर्डिंग अभी अपडेट आया है, ये श्योर नहीं है तो एग्जाम में मे बी आप लोगों से ना पूछा जाए। इसके अलावा कॉप 26 बहुत ही ज्यादा फेमस कॉप है जो कि एग्जाम में बहुत बार पूछा जाता है। So COP 26 was postponed in 2020, corona की वजह से इसको पोस्टपोन कर दिया गया था एंड इसको नवंबर 2021 में फिर यूके के ग्ला, ग्लासगो में रखा गया था, ठीक है। सो ये भी आपको पता होना चाहिए। अब यहाँ पर एक लिस्ट है, इसमें आप देख सकते हो कॉप 27 की बात करें सो ये इजिप्ट में हुआ था। इसका मेजर फोकस किस पे था, इसको आप क्लाइमेट चेंज कॉन्फ्रेंस नवंबर 2022 शार्म एल शेख के नाम से जान सकते हो। उसके बाद कॉप 26 ग्लासगो, अगर आप लोगों को एग्जाम में कहीं पे भी ग्लासगो क्लाइमेट चेंज का नाम आता है तो आप लोगों को डायरेक्ट आंसर पर जाना है कॉप 26। ये कब हुआ था, ये अक्टूबर नवंबर 2021 में हुआ था। उसके बाद United Nation climate change conference COP 25 के नाम से जाना जाता है, ये भी इंपॉर्टेंट है। Then we have COP 21, ये भी एक इंपॉर्टेंट कॉप है, इसको पेरिस एग्रीमेंट के नाम से जाना जाता है क्योंकि ये पेरिस में हुआ था कॉप 21, ठीक है। उसके बाद एक और इंपॉर्टेंट आ जाता है हमारे पास दोहा क्लाइमेट चेंज कॉन्फ्रेंस जो कि कॉप 18 है, ये भी एग्जाम में बहुत बार पूछा जाता है। Montreal protocol, Montreal climate change, COP 11, इसका मेजर फोकस किस पे था, ये जितनी चीजें मैं आपको अभी शॉर्ट में बता रही हूँ इसको हमने ऑलरेडी डिटेल में देखा हुआ है, है ना, कल के ही सेशन में ये सब चीजें मैंने आपके साथ शेयर की थी। तो इंडिया में अभी तक जो इम्पोर्टेंट रहा है वो ये रहा है कि कॉप 8 हुआ है 2002 में जो कि न्यू दिल्ली में हुआ था, इसीलिए इसको दिल्ली डिक्लेरेशन के नाम से भी जाना जाता है, दिल्ली डिक्लेरेशन के नाम से भी इसको जाना जाता है। अब आप लोगों के लिए इंपॉर्टेंट जो मैंने बता दिए ये है, कॉप 27 को भी डिटेल में पढ़ लीजिएगा। इसमें देखो नवंबर 2022 में हुआ है ये एंड इजिप्ट में हुआ था। इसका मेजर फोकस किस पे था, लॉस एंड डैमेज फंड। इसमें रहा था एक्शन फॉर वाटर अडेप्टेशन। इसमें आप लोगों को एक वर्ड याद रखना है, इसमें एक इनिशिएटिव लिया गया था A W A R E, ठीक है, इसका मतलब है action, action for water adaptation and resilience initiative. ये किसके दौरान लिया गया था? कॉप 27 के दौरान लिया गया था। तो ये आप लोगों को पता होना चाहिए। एक और इनिशिएटिव 2022 के कॉप में लिया गया था, वो क्या था? अफ्रीका कार्बन मार्केट इनिशिएटिव। तो इन चीजों को आपने याद रख लेना है। इसके अलावा स्टूडेंट्स, अगर आप लोगों को किसी और पर्टिकुलर टॉपिक पे डिटेल्ड सेशन चाहिए तो भी आप मुझे कमेंट करके बता सकते हो, जरूर मैं आपकी रिक्वेस्ट को जल्दी से जल्दी पूरा करूंगी। ठीक है, सो यहाँ पर आप देख सकते हो COP 3 Kyoto protocol, Kyoto climate change conference, ये भी इंपॉर्टेंट है, राइट। अगर स्टूडेंट्स आपको ये सेशन पसंद आया है तो लाइक जरूर कीजिए और मुझे कमेंट करके जरूर बताते रहिए ताकि मैं इस सीरीज को कंटिन्यू करती रहूं। So thank you so much for watching the session and I wish you all the very best.